सब्सक्राइब कीजिए Techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, Techno Vikrant में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको Realme U I two point zero, three point zero and Realme U I four point zero के सितंबर मंथ में अभी तक कौन कौन से डिवाइसेस को सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिला और आपके डिवाइसेस में कब तक ये अपडेट देखने को मिलेगा और साथ ही अभी तक कौन कौन से सिस्टम एप्लीकेशन का अपडेट देखने को मिलेगा, उन सभी के बारे में बताने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर बात की जाए Realme के सॉफ्टवेयर अपडेट इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आप Realme के ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको Realme का स्मार्टफोन, टीवी और लैपटॉप वगैरह का सभी का सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाता है। बात की जाए स्मार्टफोन की, तो यहाँ पर आपको Realme के काफी सारे डिवाइसेस का लिस्ट देखने को मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर दिक्कत ये होती है कि जो भी न्यूली लॉन्चेज डिवाइसेस है या फिर कहिए कि जो भी new software update roll out होता है वो यहाँ पर अपडेट देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पर अभी जो भी सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिलता है वो अभी तक Realme U I one point zero का ही देखने को मिलता है। तो कुछ इस टाइप से दिक्कत यहाँ पर देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों Realme के जो भी new software update roll out होता है उसका इंफॉर्मेशन हमें Realme के ऑफिशियल कम्युनिटी पेज में देखने को मिल जाता है। तो अगर दोस्तों आप Realme community use करते हैं तो आपको पता ही होगा। और यहाँ पर अभी सितंबर मंथ में अभी तक जो भी सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट हुआ है उसमें किसी किसी डिवाइसेस को अगस्त मंथ का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है और किसी किसी डिवाइसेस को सितंबर मंथ का लेटेस्ट इनहेंस सिस्टम सिक्योरिटी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर सितंबर मंथ में डिवाइस लिस्ट की बात करें तो Realme C thirty one, Realme G T Neo three and Realme X seven Max को Realme U I three point zero के अपडेट के साथ सितंबर मंथ का ओपन बीटा और स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme nine Pro, Realme G T two Pro and Realme Watch three Pro को Realme U I three point zero and Watch three Pro को सितंबर मंथ का new O T A update stable update जो है देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme Smart T V, Realme C thirty five and Realme C thirty one को Realme U I two point zero and three point zero के अपडेट के साथ सितंबर मंथ का स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है।
इसके अलावा Realme Narzo fifty A Prime, Realme nine and Realme Tech Life Buds T hundred को Realme U I two point zero, three point zero and Buds को सितंबर मंथ का new O T A update, stable update जो है देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की तो Realme Narzo thirty A, Realme nine i five G and Realme C thirty S को Realme U I two point zero, three point zero के अपडेट के साथ सितंबर मंथ का स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Realme nine five G, Realme C twenty one Y, Realme X three and X three super zoom को Realme U I three point zero के अपडेट के साथ सितंबर मंथ का स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Realme seven, Realme Narzo twenty Pro and Realme Narzo thirty को Realme U I three point zero के अपडेट के साथ सितंबर मंथ का स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। तो ये रहा दोस्तों Realme U I two point zero, three point zero and Realme U I four point zero का सितंबर मंथ में जिन जिन डिवाइसेस को सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिला उसका पूरे के पूरे डिवाइस लिस्ट। अब दोस्तों बात की जाए सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट की, जहां पर आपको Realme ने काफ़ी सारे सिस्टम एप्लीकेशन का अपडेट जो है प्रोवाइड करवाए हैं। साथ ही Realme U I four point zero का भी सिस्टम एप्लीकेशन प्रोवाइड करवाए हैं। तो अगर दोस्तों इन सभी सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट करना चाहते हैं तो मैंने अपने Telegram ग्रुप का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, आप वहां पर जाकर डाउनलोड करके इंस्टॉल और अपडेट कर सकते हैं। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।